हेलो दोस्तों, मैं मेघा चावला आपका Make Careeracademy में स्वागत करती हूँ। तो आज हमारी है पॉलिटी की क्लास सिक्स, जो है हमारा भाग एक। भाग एक में है हमारा union of India and its territory. इससे पहले हम इम्पॉर्टेंट आर्टिकल्स, अनुसूची, important parts, constituent assembly, sources of Indian constitution and preamble, ये सारी हमने क्लासेस ले ली है। अगर आपने नहीं देखी हो तो आप जाकर वो वीडियोस भी देख सकते हैं। तो आज हम पूरा भाग एक कवर करेंगे, यानी कि Article 1 से लेकर के 4 तक। तो स्टार्ट करते हैं हमारी आज की वीडियो। वीडियो स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। तो हमारा भाग एक है हमारा union of India and its territory, जो आर्टिकल हमारे 1 से 4 तक कवर होते हैं। सबसे पहले टेरिटरी ऑफ इंडिया और टेरिटरी ऑफ स्टेट्स की बात कर लेते हैं, यानी भारत का क्षेत्र और भारत का राज्य क्षेत्र। अगर टेरिटरी ऑफ इंडिया की बात की जाएगी तो इसमें पूरा भारत आ जाएगा, यानी स्टेट्स एंड टेरिटरीज भी आ जाएगी, और राज्य क्षेत्र में क्या होगा, केवल और केवल राज्य ही आएँगे। ठीक है, Article 1 पे आते हैं। Article 1 क्या है, तो Article 1 है हमारा इंडिया अर्थात भारत राज्यों का एक संघ होगा, यानी कि जो भारत है वो यूनियन ऑफ स्टेट्स होगा। यानी इसमें कहने का मतलब ये है कि भारत के जो राज्य हैं उन्हें किसी भी, अ, किसी भी राज्य को अलग होने का अधिकार नहीं है। यानी कि जैसे मान लो उत्तराखंड है, उसका जो बॉर्डर है वो चाइना से लगता है, तो ये नहीं कि उ-, उत्तराखंड का मन करा तो वो चाइना में चला गया, ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ नहीं कर सकते। यानी कि कोई भी जो स्टेट्स है वो अपनी मर्जी से भारत से बाहर नहीं जा सकता। ठीक है, और भारत के जो राज्यों के मध्य किसी समझौते का कोई परिणाम नहीं है। ठीक है, यानी कि भारत के और स्टेट्स के बीच में कोई समझौता नहीं है। तो सिंपल सिंपल आपको सिर्फ इतना याद रखना है। Article 1 क्या है, तो Article 1 है यूनियन ऑफ स्टेट्स। ठीक है, Article 2 पे आते हैं। Article 2 है कि संसद, संसद की ये शक्ति है कि संसद क्या कर सकता है, ऐसे निर्धानों यानी रेस्ट्रिक्शंस, शर्तों यानी कंडीशन के आधार पर जिसे वह उचित समय, जिसे वह ठीक समझे, एडमिशन और एस्टेब्लिशमेंट ऑफ न्यू स्टेट्स, यानी कि किसी भी रा-, नए राज्य का प्रवेश कर सकता है या स्थापना कर सकता है संघ में। ठीक है, तो किसी नए राज्य का प्रवेश या स्थापना क्या है, Article 2 है। ठीक है, यानी कि जो पहले से ही है, जैसे कि हमारा हो गया 36वें संविधान संशोधन 1975 के द्वारा हमने क्या किया था, सिक्किम को भारत संघ में मिला लिया गया था। ठीक है, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, हमारा Article 2 का उदाहरण हो जाएगा। ये स्थापना यहाँ गलत लिख दिया, ये Article 3 का उदाहरण है। ठीक है, तो याद रखिए Article 2 क्या है, Article 2 है एडमिशन और एस्टेब्लिशमेंट ऑफ न्यू स्टेट्स, किसी भी नए राज्य का भारत में प्रवेश और स्थापना। जैसे गोवा हो गया, पुर्तगालियों के अधीन था, भारत का ही पार्ट था, वाकई भारत में वापस से उसको पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया था, तो वो हमारा Article 2 के अंतर्गत आ जाएगा। फिर Article 3 है कि फॉर्मेशन ऑफ न्यू स्टेट्स, नए राज्यों का गठन करना, उनकी जो बाउंड्रीज है उसमें चेंज करना, सेपरेशंस करना एक राज्य का दूसरे राज्य से, ठीक है, दो या अधिक राज्यों को मिलाकर एक राज्य बना देना, किसी भी नए राज्य के साथ जोड़ देना, उसकी सीमा में परिवर्तन करना, ठीक है, उसके नाम में परिवर्तन करना, ये सारे हमारे क्या है, Article तीन है। अब Article तीन आप यहाँ से समझ लीजिए, जैसे हमारा हो गया छऊजा, ठीक है, ये हमारी ट्रिक है, छऊजा, छऊजा मतलब छत्तीसगढ़, उत्तराखंड, झारखंड, ये एक नौ पंद्रह नवंबर 2000 को क्या हो गए थे, अलग हो गए थे, ठीक है। छत्तीसगढ़ जो हुआ था मध्य प्रदेश से अलग हो गया था, यूपी से उत्तराखंड अलग हो गया था, बिहार से झारखंड अलग हो गया था, ठीक है। तो ये पहले से ही मौजूद थे, लेकिन ये क्या थे, ये राज्य नहीं थे। अब नए राज्यों का गठन कर दिया गया, इन्हें एक नई पहचान दे दी गई, इनकी बाउंड्रीज चेंज कर दी गई। जैसे उत्तराखंड का पुराना नाम क्या था, उत्तरांचल था, आज उत्तराखंड कर दिया गया। तो Article तीन में क्या है, नए राज्यों का गठन कर सकते हैं, उनकी सीमा में परिवर्तन कर सकते हैं, नाम में परिवर्तन कर सकते हैं, क्षेत्र बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं, ये Article तीन है। और दो में क्या था, दो में था कि नए राज्यों का प्रवेश करना भारत में या फिर नए राज्यों की स्थापना करना, ठीक है। तो याद रखिएगा, दो हमारा है नए राज्यों का प्रवेश से याद रख लीजिए, और तीन में क्या बाउंड्रीज से याद कर लीजिए कि उसकी सीमा में परिवर्तन करना, नाम में परिवर्तन करना, तो ये Article तीन है, ठीक है। अब Article चार हमारा लास्ट Article चार है हमारा, जो संसद ने Article दो और तीन में जो बातें कही है, ठीक है, मतलब Article दो और तीन में जो भी बातें की गई है उसमें परिवर्तन कौन कर सकता है, संसद कर सकती है, और वो केवल सिंपल मेजॉरिटी यानी साधारण बहुमत से कर सकती है। इसके लिए किसी भी कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। तो ये हमारा था भाग एक। I hope आपको समझ आ गया होगा। एक बार रिपीट कर लीजिए। Article वन क्या है, यूनियन ऑफ स्टेट्स हो गया। Article दो क्या है, तो एडमिशन और एस्टैब्लिशमेंट ऑफ न्यू स्टेट्स हो गया। Article तीन क्या है, तो Article तीन है फॉर्मेशन ऑफ न्यू स्टेट्स, उनकी बाउंड्रीज में चेंज करना, नेम में चेंज करना, उनके एरिया को घटाना बढ़ाना, ये सब Article तीन में है। Article चार क्या है, जो भी दो और तीन में मेंशन है वो काम कौन कर सकता है, पार्लियामेंट ये काम कर सकती है, वो भी सिंपल मेजॉरिटी से, इसके लिए उसे कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। I hope आपकी, आपको ये वीडियो अच्छी लगेगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा एंड बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। Thank you.